सावन के सौमवार की कथा अमरपुर गाउं में एक धनी व्यापारी रहता था दूर दूर तक उसका व्यापार फैला हुआ था नगर में उस व्यापारी का सभी लोग मान सम्मान करते थे इतना सब कुछ होने पर भी वह व्यापारी अंतर मन से बहुत दुखी था क्योंकि उस व्यापारी का कोई पुत्र नहीं था दिन रात उसे एक ही चिंता सताती रहती थी उसकी मृत्यू के बाद उसके इतने बड़े व्यापार और धन संपत्ती को कौन संभालेगा पुत्र पाने की इच्छा से वेह व्यापारी प्रति सौमवार भगवान शिव की व्रत पूजा किया करता था साएकाल को व्यापारी शिव मंदिर में जाकर भगवान शिव के सामने घी का दीपक जलाया करता था उस व्यापारी की भक्ती देखकर एक दिन पार्वती ने भागवान शिव से कहा हे प्रार्नात यह व्यापारी आपका सच्छा भक्त है इतने दिनों से यह सौमवार का व्रत और पूजा नियमित रूप से कर रहा है भगवान आप इस व्यापारी की मनो कामना अवश्य पूर्ण करें भगवान शिव ने मुस्कुराते हुए कहा हे पारवती इस संसार में सबको उसके कर्म के अनुसार फल की प्राप्ती होती है प्राणी जैसा कर्म करते हैं उन्हें वैसा ही फल प्राप्त होता है इसके बावजूद पार्वती जी नहीं माने उन्होंने आग्रे करते हुए कहा नहीं प्रार्णात आपको इस व्यापारी की इच्छा पूरी करनी ही पड़ेगी यहे आपका अनन्य भक्ते है प्रति सौमवार आपका विधिवत वृत रखता है और पूजा अर्चना के बाद आपको भोग लगा कर एक समय भोजन ग्रहन करता है आपको इसे पुत्र प्राप्ती का वर्दान देना ही होगा पार्वती का इतना आग्रह देख कर भगवान शिव ने कहा तुम्हारे आग्रह पर मैं इस व्यापारी को पुत्र प्राप्ती का वर्दान देता हूँ लेकिन इसका पुत्र 16 वर्ष से अधिक जीवित नहीं रहेगा उसी रात भगवान शिव ने स्वपन में उस व्यापारी को दर्शन दे कर उसे पुत्र प्राप्ती का वर्दान दिया और उसके पुत्र के 16 वर्ष तक चीवित रहने की बात भी बताई भगवान के वर्दान से व्यापारी को खुशी तो हुई, लेकिन पुत्र की अलपाईयों की चिंता ने उस खुशी को नश्ट कर दिया व्यापारी पहले की तरह सौमवार का विधीवत व्रत करता रहा कुछ महिने पर शात उसके घर अतिसुंदर पुत्र उत्पन हुआ पुत्र जन्म से व्यापारी के घर में खुश्यां भर गई, बहुत धूम धाम से पुत्र जन्म का समारों मनाया गया व्यापारी को पुत्र जनम की अधिक खुशी नहीं हुई क्योंकि उसे पुत्र की अलपाईयू के रहस्य का पता था यह रहस्य घर में किसी को नहीं मालूम था विद्वान ब्रामणों ने उस पुत्र का नाम अमर रखा जब अमर बारे वर्ष का हुआ तो शिक्षा के लिए उसे वारानसी भेजने का निश्चे हुआ व्यापारी ने अमर के मामा दीब चंद को बुलाया और कहा कि अमर को शिक्षा प्राप्त करने के लिए वारानसी छोड़ाओ अमर अपने मामा के साथ शिक्षा प्राप्त करने के लिए चल दिया रास्ते में जहां भी अमर और दीबचंद रात्री विश्राम के लिए ठहरते वहीं यग्य करते और ब्रामणों को भुजन कराते थे लंबी यात्रा के बाद अमर और दीबचंद एक नगर में पहुँचे उस नगर के राजा की कन्या के विवा की खुशी में पूरे नगर को सजाया गया था निश्चिस समय पर बारात आ गई लेकिन वर का पिता अपने बेटे के एक आँख से काना होने के कारण बहुत चिंतित था उसे इस बात का भैस अता रहा था कि राजा को इस बात का पता चलने पर कहीं वह विवा से इनकार न कर दे इससे उसकी बदनामी होगी वर के पिता ने अमर को देखा तो उसके मश्टिक्ष में एक विचार आया उसने सोचा क्यों न इस लड़के को दूला बनाकर राजकुमारी से विवा करा दूँ विवा के बाद इसको धन देकर विदा कर दूँगा और राजकुमारी को अपने नगर में ले आऊँगा वर के पिता ने इसी संबंध में अमर और दीपचंद से बात की दीपचंद ने धन मिलने के लालज में वर के पिता की बात स्विकार कर ली अमर को धूले के वस्त्र पहना कर राजकुमारी चंद्रिका से विवा करा दिया गया राजा ने बहुत सा धन दे कर राजकुमारी को विदा किया अमर जब लोट रहा था तो सच नहीं छिपा सका और उसने राजकुमारी की ओरनी पर लिख दिया राजकुमारी चंद्रिका तुम्हारा विवा तो मेरे साथ हुआ था मैं तो वारानसी में शिक्षा प्राप्त करने चा रहा हूँ अब तुम्हें जिस नव्युवक की पत्नी बनना पड़ेगा वे काना है जब राजकुमारी ने अपनी ओढ़नी पर लिखा हुआ पड़ा तो उसने काने लड़के के साथ जाने से इनकार कर दिया राजा ने सब बाते जानकर राजकुमारी को महल में रख लिया उधर अमर अपने मामा दीप चंद के साथ वारानसी पहुँच गया अमर ने गुरुकुल में पढ़ना शुरू कर दिया जब अमर की आयू 16 वर्ष पूरी हुई तो उसने एक यग्य किया यग्य की समाप्ती पर ब्रहामनों को भूजन कराया और खूब अन्वस्त्र धन दिये राद को अमर अपने सेनकक्ष में सो गया शिव के वर्दान के अनुसार शे नवस्त्र में ही अमर के प्राण पखेरू उड़ गए सूर्य देर पर मामा अमर को मृत देखकर रोने पीटने लगा आसपास के लोग भी एकत्रित होकर दुख प्रकट करने लगे मामा के रोने विलाप करने के स्वर्व समीप से गुजरते हुए भगवान शेव और माता पारवती ने भी सुने पारवती जी ने भगवान से कहा प्राणात मुझसे इसके रोने के स्वर्व सहन नहीं हो रहे आप इस व्यक्ति के कष्ट अवश्य दूर करें भगवान शिव ने पारवती जी के साथ अद्रिश्च रूप में समीप जाकर अमर को देखा तो पारवती जी से बोले पारवती यह तो उसी व्यापारी का पुत्र है मैंने इसे 16 वर्ष की आयू का वर्धान दिया था इसकी आयू तो पूरी हो गई पारवती जी ने फिर भगवान शिव से निवेधन किया हे प्राणात आप इस लड़के को जीवित करें नहीं तो इसके माता पिता पुत्र की मृत्व के कारण रो रो कर अपने प्राणों का त्याग कर देंगे इस लड़के का पिता तो आपका परंभक्त है वर्षों से सौमवार का वरत करते हुए आपको भोग लगा रहा है आरवती के आग्रह करने पर भगवान शिव ने उस लड़के को जीवित होने का वरदान दिया और कुछ ही पल में वे जीवित होकर उठ बैठा शिक्षा समाप्त करके अमर मामा के साथ अपने नगर की ओर चल दिया दोनों चलते चलते उसी नगर में पहुँचे जहां अमर का विभा हुआ था उस नगर में भी अमर ने यग्य का आयोजन किया समीप से गुजरते हुए नगर के राजा ने यग्य का आयोजन देखा राजा ने अमर को तुरंत पहचान लिया यग्य समाप्त होने पर राजा अमर और उसके मामा को महल में ले गया और कुछ दिन उन्हें महल में रखकर बहुत सा धन वस्त्र देकर राजकुमारी के साथ विदा किया रास्ते में सुरक्षा के लिए राजा ने बहुत से सैनिकों को भी साथ भेजा दीप चंदने नगर में पहुँचते ही एक दूद को घर बेज कर अपने आगमन की सूचना भेजी अपने बेटे अमर के जीवित वापिस लोटने की सूचना से वियापारी बहुत प्रसन हुआ वियापारी ने अपनी पत्नी के साथ स्वयम को एक कमरे में बंद कर रखा था भूखे प्यासे रहे कर वियापारी और उसकी पत्नी बेटे की प्रतीक्षा कर रहे थे उन्होंने प्रतिग्या कर रखी थी कि यदि उन्हें अपने बेटे की मृत्यू का समाचार मिला तो दोनों अपने प्राण त्याग देंगे व्यापारी अपनी पत्नी और मित्रों के साथ नगर के द्वार पर पहुँचा अपने बेटे के विवा का समाचार सुनकर पुत्रवदू राजकुमारी चंद्रिका को देख कर उसकी खुशी का ठिकाना न रहा उसी रात भगवान शिव ने व्यापारी के स्वपन में आकर कहा हे श्रेष्ठी मैंने तेरे सौमवार के व्रत करने और व्रत कथा सुनने से प्रसंद होकर तेरे पुत्र को लंबी आयू प्रदान की है व्यापारी बहुत प्रसंद हुआ सौमवार का वरत करने से व्यापारी के घर में खुश्यां लोटाई शास्त्रों में भी लिखा है कि जो स्त्री पुरुष सौमवार का विधिवत वरत करते और वरत कथा सुनते हैं उनकी पीछाएं पूरी होती है जै भुलेनाथ